अगर यह जादा आ रहा है तो आप ओवर कमिटेड हैं और ओवर कमिटेड होना अच्छी बात नहीं है प्रड़क्टिविटी के लिए अगर आप इस चैनल पर नहीं है तो मैं हूँ अभिशेक पोरोहिद और अगर आप कॉंटेंट मार्केटिंग के दुनिया में सक्सेस्फुल होनों चाहते हैं वाइल बिंग हाइली प्रड़क्टिव तो इस चैनल को ज़रू सब्सक्राइब कर लिजेगा क्योंकि मैं यहां बात करता हूँ उन टॉपिक्स पर जो आपकी सक्सेजरनी में आपको हेल्प करने वाले हैं आज मैं बात करूँगा पांच प्रड़क्टिविटी एपस पे जिनने मैं रोज यूज करता हूँ हम डिसकस करेंगे कि यह कैसे हल्प करती है और इसमें सबसे ज़्यादा इन एपस में मुझे क्या पसंद आता है और साथ ही लास में एक स्मॉल प्रड़क्टिविटी टि इसमें अधर एपस की तरह कोई लिमिटेशन भी अटैच नहीं है इसका क्लीन इंटरफीस टैक्स फीचर एंड सर्च फीचर इंफरमेशन को और एक्सिस करना बहुत इजी बना देते हैं इसमें आप मेडिया लाइक इमेज़ेज वीडियो म्यूजिक पीडियेव यह सब भ यह फीचर बहुत हैंडी होता है बहुत यूसफुल होता है जब आप related topics पे काम कर रहे हो दो related notes को आपको attach करना है तो यह बहुत यूसफुल फीचर है इस अप का and the best part is कि यह multiple platforms को support करती है और easy synchronization भी है सब के बीच में साती इसका Chrome और Firefox का extension भी है जो आप अगर research करते हैं बहुत जादा तो आप Web Clipper की तरह use कर सकते हो उस extension को वह आपको screenshot बगेरा लेने में और save करने में directly to Joplin help करेगा and यह app end-to-end encryption भी support करती है तो no worries about privacy what I like the most वो है इसका clean और minimalistic interface जो मुझे help करता है to stay focused on the work next app is loop habit tracker हम सब जानते हैं कि habits productivity के लिए के 3 important होती है but habits build करना especially good ones एक tough task है तो यह app उसमें help करती है यह भी बहुत simple और clean app है जो बिना clutter के वही काम करती है जिसके लिए बनाई गई है यह आपको option देती है to add two different kinds of tasks like yes or no या फिर measurable suppose you want to create habit of exercising तो आप इसको दो तरीके से या तो yes or no के format में या फिर उसको measurable habit की तरवी add कर सकते हैं आप इसमें add कर सकते है reminder, reminder question, frequency, notes and change कर सकते presentation color while adding a new habit अगर habit measurable mode में है तो you can add unit and target as well आप हर habit का data beautiful visual presentation की form में भी देख सकते हैं आसानी से आपको इसमें days skip करने का भी option मिल जाता है तो आप उसको अपने cheat days के लिए use कर सकते हैं यहां आपको options मिलते है different sorting options and options to hide habits जो आपने उस दिन के लिए complete कर लिए what I like the most इस app का जो data presentation का करीका है बहुत अच्छा है वो habits का जो performance है उसको track करना और उस पे work करना बहुत आसान बना देता है next app is pocket research एक time taking process है and अगर research के हुए जो sources हैं वो miss हो जाए तो ऐसा ना हो इसके लिए आप use कर सकते हैं beautiful और simple app pocket यह read it later app है जिसको use करके आप जो web pages हैं उसको आप save कर सकते हैं ताकि आप उसको बाद में read कर सकें अगर यह आपके android phone में है तो आपको web pages save करने के लिए बस करना है एक काम अपने browser का share feature यूज करना है pocket app को select करना है tag add करना है and it's done क्यूंकि pocket tag based organization यूज करता है तो जब भी आपको अगर कोई article बाद में search करना है इस app में तो आपको बस tag select करना है और उस से related जितने भी आपने article save किये हैं वो आपको आपका असानी से मिल जाएंगे एक और चीज जो इस pockets app को बहुत useful मनाती है while doing research on laptops and next tops वो है availability of firefox and chrome extension आप महां से easily कोई भी article को save कर सकते हैं कोई भी blog को save कर सकते हैं and बाद में आसानी से pockets app की through उसको access कर सकते हैं पढ़ सकते हैं और अगर आप article और blog को read नहीं करना चाहते हैं तो इसका TTS मतलब text to speech feature यूज कर के उस पूरे article को उस पूरे blog को एक podcast की तरह सुन भी सकते हैं असानी से and इसके discovery page पे आप renown websites का content consume कर सकते हैं और save भी कर सकते हैं आपके interest के according so that's an edit benefit for all the content writers and content creators out there वैसे तो यह app free है but for additional features like highlighting text, full text search and few other benefits आप इसके pro version पे भी जा सकते हैं what I like the most मुझे इसमें दो features बहुत पसंद हैं एक तो इसका article view जो मुझे help करता है कि मैं focus way में distraction free way में content consume कर सकूं और reading experience में समध्य हो सकूं and second इसका highlight feature जो मुझे help करता है to stay on top of important information next step is forest शायद आपने इसका नाम सोना होगा social media apps, app notifications, unnecessary browsing यह सारी चीज़े productivity को सबसे ज्यादा एंपर करती है और अगर आपको ज्यादा focus रहना है तो सबसे अच्छा तरीका है कि आप इन सारी चीज़ें को इन सारे distractions को बन कर दें इसका सबसे सिंपल तरीका है distraction elimination apps को यूज करना इसके लिए मैं यूज करता हूँ forest यह एक बहुत ही इंट्रेस्टिंग एप है आप एक dedicated section के तुरू अपने records भी चेक कर सकते हैं और सबसे अच्छी बात की एक फ्री टूल है बट अगर आप add-free experience चाते हैं तो आप इसका प्रो वर्जन भी ले सकते हैं इस आप का प्रो वर्जन आपको ऑप्शन लेता है जिसमें अपने जो अपने टाइम प्रोड़क्टिविटी बढ़ा के जो कॉइन किये हैं उससे रियल प्लांट्स भी प्लांट कर सकते हैं इसके लिए फॉरस्ट आपके डेवलपर ने फीस फॉर फूचर और और इसे ता की पासवर्ड याद रखना और उनको मैनेज करना इससे बचा लेता हूं इसका जो आटोफिल फीचर है वह एंड्रोइड एस जो विंडोस टेक्स्टॉप है उस पे भी बहुत अच्छे से काम करता है तो इसको यूज करके आप फासवर्ड याद रखना उनको मैनेज करना और भूल जाने पर उनको रिट्रीव करने के प्रोसेस को फॉलो करना इससे बचा सकते हैं और अपनी प्रड़क्टिविटी बढ़ा सकते हैं इसकी यह अपने फ्री प्लान में भी इस अपके फ्री प्लान में भी आपको जिते भी इनके कोर फीचर जैसे जीरो नॉलेज इ to check your phone in the morning and इस पे भी focus करें कि आपके लिस्ट में number of tasks किते हैं और हर task का ETC मतलब estimated time to complete कितना है अगर ये ज्यादा आ रहा है तो आप over committed हैं और over committed होना अच्छी बात नहीं productivity के लिए आज के लिए बस इतना ही अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो like और share जरूर कर दीजेगा और content marketing और personal growth जैसे topics में आप अगर interested हैं तो subscribe button भी जरूर प्रेस कर दीजेगा we'll meet you soon stay happy and stay safe